समस्ते भाई बेहनों आप सब को मेरा कोड़ी कोड़ी परणाम आज मैं आपको शीरी मद भावर पुरान का नवी शकंद का चट्वे अध्याई चुना रही हूँ जरूर सुनना, लाइब करना, सस्क्राइब करना, बोलो सिरी कृष्ण भगवान की जैहो और आज छट्वे अध्याई में है नवी शकंद का पुर्जय और मधाता की कथा बोलो सिर्किष्ण भगवान की जैहो स्री सुकदेजी बोले, हे परिक्षित अमरीज के वंस में एक इच्छा को नामग महा यसर्षी राजा हुआ, महा यसर्षी राजा हुआ एक दिन वह अपने जेष्ट पुत्र सासत से बोला एक दिन वह अपने जेष्ट पुत्र सासत से बोला हे पुत्र तुम वं में जाकर पसु ले आओ तो मैं उससे फित्रों को सराद कर दूँ सराद कर दूँ, बोलो सिर्किष्ण भगवान की जैहो यह बासुनकर राजपुत्र ने गुण में पहुंच कर ले खीरन को मारा और भूग लगने के कारण उसमें से थोड़ा समांस खा लिया और सेसमांस राजा को लाकर दे दिया बोलो श्रीकिष्ण भगवान की जैओ बोलो मेरे कृष्ण करने न्यां की जैओ जब राजा सराद करने लगा तब वशिष्ट जी राजा से बोले है राजन यह मांस तो जूठा है क्योंकि इसमें से थोड़ा सा मांस भूग लगने के कारण तेरे पुत्र ने खा लिया था बोलो श्रीकिष्ण भगवान की जैओ इसलिए यह श्राद योग्यार नहीं है यह बचन सुनकर राजा ने क्रोधित होकर पुत्र को देश निकाल देश से निकाल दिया जब राजा इच्छा को की मिर्थे हो गई तब वशिष्ट जी ने उनके पुत्र को बुलाकर राजा उनका राज अभिशेक कर दिया बोलो श्रीकिष्ण भगवान की जैओ क्रिष् पुत्र राजा उत्पन हुआ महापरतावी राजा उत्पन हुआ एक समय देट्यों ने शंग्राम करके देवकां को प्राष्ट कर लिया उस समय इंद्रादिक देवताओं ने ब्रहमजी के पास जाकर उनसे यह कहा कि तुम लोग मैं ब्रहमजी लोग के राज पुरजय से जाकर सहिता मांगो सहिता मांगो तब तुम्हारी जीत होगी यह सुनकर यह बचन सुनकर देवकां ने राजा पुरजय के पास जाकर कहा यह राजन आप हमारी विजय के लिए हमारे साहिक देट्यों से युद्द करो बोलो स्री पिष्ण भगवान की जय हो बोलो मेरे जय हो युद्द करो पुर्जय ने उतर देते हुए कहा देवराज मुझे तुम्हारी साहता करना शुकार है लेकिन देट्यों कि से संग्राम करते समय मेरा सरीर ऐसा मेरा सरीर सरीर में ऐसा बल बढ़ेगा कि मुझे हाती आधी तक नहीं उठा सकते मुझे मुझे हाती भी और कुछ भी मुझे उठा नहीं सकते हैं नहीं सकते हैं इसलिए इसलिए यदि तुम शुयम बैल बनकर मुझे अपनी पीट पर सवार करो तो मैं तुम्हारे साथ चलकर तुम्हारी साहता कर सकता हूं बोलो श्री किस्न भगवान कीजे हो बोलो मेरे कृष्म करनया कीजे हो तो मैं तुम्हारे साहता कर सकता हूं अगर आप अपनी पीट पर ले जाओ इंद्र देख को कहा। बोलो श्री किस्न भगवान कीजे हो उस समय उस समय उस देख के मुख से ऐसी अगरी प्रभाइद हुई कि उसमें राजा कुलै यावस के कुलै यास्वा के 21,000 पूत्र भस्म हो गए उस समय जब उसके मुख से ऐसी अगरी प्रभाइद हुई कि राजा का कुलै यास्वा के 21,000 पूत्र भस्म हो गए और केवल ग्रजावस का निकुम को नामक पूत्र हुआ निकुम के कुल से युनावस नामक राजा हुआ उसने सातों दीपों के राजाओं को अपने अधीन कर लिया लेकिन उसके कोई पूत्र ना होनेंगे के खंब सदा चिन्तित रहता था उसके कोई मीत नहीं था तो चिन्तित रहता था इंगी युद नासव ने रिशियों से प्रात्रना करते o कि प्रातन की के जिर से ने हो युदमैंड यह सब एसा प्रेथन मेंडर्यन पूत्र Powerai कराई जिन्होंने उन्होंने यह किसाला में एक चलस में जल भर कर मंतलार सुध करके रख दिया कि प्रात काली से जल को राणी को पिलाएंगे थो राणी के गर бол private रह जाए गा लेकर रातरी ब्र donaat रातरी में रातरी में तो गोन हार वंस राजा ने भूल से उसी जल को पी लिया जो जल राणी के लिए रखा था मंत्रों से सुद्द करके ताकि शुवय पिलाएंगे तो राजा राणी के गर्ण में बालत उत्वन होगा तो राजा ने पी लिया प्यास रगने के खारण से रात को तक पचा जब रात कार रिश्यों को ये बात मालूम होई तो है राजा से बोले है राजा अब तुमारी गर्ब से एक पुत्र का जन्म होगा ये सुटर राजा पहले तो कुछ चिंतित हुआ लेकिन बाद में इश्वरी चा जानकर धहरे धारं कर लिया तस परसाद दस्वे मास में रिश्यों ने राजा की दहनी को भाड कर बालक को निकाल लिया और घाव को सी कर राजा को अच्छा कर दिया बोलो सिर्व किष्ण भगवान की जय हो बोलो मेरे किष्ण कहनिया की जय हो अच्छ भाड कर अच्छा कर अच्छा कर दे जब बालक क खुरुक लगी तो इंद्र ने अपना अमिर्ट में अंगठा उसके मुह में देर चुसाया। अंगठा चुसाते समय इंद्र ने उसको माधाता कहकर संबोतित किया। इसलिए इसका नाम मधाता है रख दिया। तर्म होने पर माधाता ऐसा सक्ति साली राजा हुआ। कि जय हो वस्मे कर दिये उसने यग्य करके ब्रहमयों को मनों इच्छित दान दिया तस पस्चाद मधाता के मधाता के मुचु कुंद आदे की तीन कुट्र और पचास कन्यां उपन हुए राजा ने उन पचास कन्यां को स्वबरी नाम क्रिशी को ब्यादी बोलो श्री कृष् श्री सुख देजी से पोचा है महामने राजा मधाता ने अपनी समस्त कन्याए वे रिशी को ब्यादी बोलो श्री किस्ण भगवान की जय हो इससे आगे कल सुनावी